नमस्कार दोस्तों, चलिए तो अभी हमने जो Discuss किया कौन सा मॉडल, शॉर्ट Back Order वाला या स्टॉक आउट वाला जो मॉडल Discuss किया, उसी से रिलेटेड हम अब क्वेश्चंस Discuss कर रहे हैं, ठीक है। चलिए तो कुछ नहीं, बड़े सिंपल से क्वेश्चन हैं, इसके लिए वरीड होने वाली बात नहीं है। हाँ, पर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आपको करना ही करना है, ठीक है। आप पहले थ्योरी वाला video सुने, थ्योरी के video के फार्मूले सारे लिखें, नोट डाउन करें कि ये फार्मूले अपन ने पढ़े, उसके बाद क्वेश्चंस को Discuss करें, ठीक है। मतलब क्वेश्चंस जो मैं बता रहा हूँ ये क्वेश्चन पढ़ें, इसके अलावा भी जहाँ से भी जैसे भी क्वेश्चन आपको वर्कबुक से मिलते हैं तो वर्कबुक से सॉल्व करें, आपको प्रीवियस ईयर से मिलते हैं प्रीवियस ईयर से सॉल्व करें, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन क्वेश्चन करना मैंडेटरी है, ठीक है। चलिए तो Discuss करते हैं पहला question. A dealer supply following formation, तो टोटल जो डिमांड है वो मेरा कितना है, दस हज़ार यूनिट का है। कॉस्ट एक यूनिट का कितना है, टेन ट्वेंटी रुपीज़ आ रहा है। ऑर्डरिंग कॉस्ट टेन रुपीज़ है पर order, and C H is ten twenty percent of C, मतलब uh, कितना हो जाएगा twenty percent, zero point two into twenty, ठीक है, तो फोर रुपीज़ अराउंड आएगा। तो डीलर इज़ कंसिडरिंग, तो ये पूरे पहले गिवन डेटा लिखिए आप। Dealer is considering the possibility of back order and dealer estimated that annual cost of back order is 25% of C, मतलब यहाँ से ही अपने को क्या मिल जाएगा, सी बी भी मिल जाएगा, सी एच ऊपर से मिलेगा, सी बी यहाँ से मिलेगा, ठीक है। तो सी बी कितना निकलेगा, 25% ऑफ सी, मतलब सी मेरा 20 है, तो 0.25 इंटू ट्वेंटी, ठीक है, तो यहाँ से मेरा सी बी निकल गया। Then determine, क्या क्या डिटरमाइन करना है, पहली चीज़ optimum number of unit to be ordered, मतलब क्यू स्टार निकालना है, तो क्यू स्टार का फॉर्मूला क्या था, square root of twice of C O D in upon C H into square root of C B plus C H upon C H, ठीक, C B sorry C B, ठीक है, तो C H plus C B upon C B, ठीक है, तो यहाँ से ये निकलेगा quantity to be back order, मतलब Back Order की क्वांटिटी मतलब क्या होगा, एस निकालना है। Would you recommend to allow back ordering, if so annual cost saving by adopting the policy of the back order, ठीक है, तो मतलब यदि Back Order नहीं अलाउ करें और सीधे कॉस्ट निकालें तो उस केस में, और Back Order के साथ निकालते हैं तो दोनों की कॉस्ट में कितना डिफरेंस आता है, तो कुछ सेव होता है या हमारा लॉस होता है, वो डिपेंड करता है, ठीक है। तो चलिए, तो ओ सॉरी, हाँ चलिए, तो उसी को हम यहाँ पे Discuss कर रहे हैं।
तो क्यू स्टार निकाल लिया as usual square root of twice of C O D upon C H, C H plus C B upon C B, ठीक है, ठीक है। चलिए तो सारी वैल्यूज उठा के पुट की, तो क्यू स्टार कितना आ गया, टू डी कितना था मेरा थाउजेंड था, सी ओ ऑर्डरिंग कॉस्ट, अ, टेन था, और C H twenty into zero point two, ठीक है, four plus five upon five, तो ये कितना आ जाएगा, तो फोर आ जाएगा, ठीक है। तो और सी बी मेरा कितना, कितना आ जाएगा, फाइव रुपीज़, क्योंकि zero point two five into twenty था। तो यहाँ से मेरा जो ऑर्डरिंग कॉस्ट था, मतलब क्वांटिटी था, Q star economic order quantity आ गया मेरा थ्री हंड्रेड यूनिट। इसी तरह से एस स्टार भी निकाल सकते हैं। तो एस स्टार का फॉर्मूला क्या था, S star equals to Q star into, C B upon C B plus C H, ठीक है, यही फार्मूला था, ठीक है ना। अभी इससे पहले वाले वीडियो में हमने भी Discuss किया कि S star equals to Q star into C H upon C B plus C H, sorry C H upon C B plus C H. C H क्या है, सी एच आया मेरा फोर रुपीज़, तो four upon four plus five, C H upon C H plus C B into Q star, तो क्यू स्टार की वैल्यू यहाँ से सीधी आ गई, ठीक है। तो कितना आ गया मेरा one thirty three point three three unit, ये एस स्टार आ गया। इसी तरह से यदि हम मान लो कि Back Order परमिट करते हैं, ठीक है, तो उस केस में विदाउट Back Order पहले निकाल लेते हैं कि भाई, तो विदाउट Back Order यदि कॉस्ट निकाला मैंने तो square root of twice of C O D into C C H आता है, ये सी एच है, ठीक है ना, बी नहीं है, तो सी एच आ जाएगा। तो ये कितना आ गया, two into ten thousand into ten into five four, तो ये आ गया मेरा एट नाइन्टी फोर पॉइंट फोर। इसको कैलकुलेट करके देखिएगा विथ Back Order. तो Back Order के केस में मेरा जो टोटल इन्वेंट्री कॉस्ट का फार्मूला था वो क्या था, square root of twice of C O D upon into C H into square root of C B upon C B plus C H. देखो क्यू के केस में C B plus C H upon C B और कॉस्ट के केस में क्या आ रहा है, C B upon C B plus C H, मतलब जो भी वहाँ आ रहा था उसका उल्टा। यहाँ पर क्या करना है अपने को, कॉस्ट मिनिमम, तो ये वाली टर्म क्या आना चाहिए, लेस देन वन आना चाहिए, ठीक है। और इसमें बी, यहाँ पर बी ऊपर की तरफ है, वहाँ पर भी अपॉन में था, ठीक है ना। तो उस केस में कितना आ गया, eight six sixty six, sorry six hundred and sixty six point six, ठीक है। तो कितना आ, मतलब यदि Back Order के साथ में करता हूँ काम तो उसमें कितना, इतने पैसे लग रहे हैं, और विदाउट Back Order काम करता हूँ तो इतने पैसे लग रहे हैं। मतलब Back Order मेरे लिए यहाँ पर क्या हो गया, बेनिफिशियल हो गया। It means मैं इतना अमाउंट क्या कर सकता हूँ, सेव कर सकता हूँ विथ Back Order यदि मैं काम करता हूँ तो, ठीक है। चलिए तो एक और मॉडल होता है जिसमें हम क्या करते हैं कि आप उसमें प्रोडक्शन रेट, डिमांड रेट, मतलब जो प्रोडक्शन या बिल्टअप एज मॉडल था, ठीक है, बिल्टअप मॉडल था, या प्रोडक्शन मॉडल था, उस मॉडल को भी एज वेल एज Shortage को भी, दोनों मॉडल्स को क्या कर रहे हैं, कंसिडर करके चल रहे हैं। मतलब आपने दोनों ही मॉडल ले लिए, मतलब प्रोडक्शन बिल्टअप मॉडल भी आपने ले लिया और Shortage मॉडल भी ले लिया। I mean to से कि आप जब इसका क्यू स्टार कैलकुलेट करेंगे तो पी और प्रोडक्शन रेट और डिमांड रेट को भी लेके चलेंगे और Shortage कॉस्ट को भी लेके चलेंगे, ठीक है, मतलब Back Order कॉस्ट को भी लेके चलेंगे। तो उस केस में केवल क्या चेंज आ रहा है कि जो फार्मूला था, देखो यदि मैं इतना फार्मूला केवल देखूं तो किसके लिए हो गया ये, प्रोडक्शन मॉडल के लिए, और यदि मैं केवल ये दो टर्म को देखता हूं तो ये दो टर्म के लिए बात करते हैं तो ये दोनों टर्म किस किस केस में लग रही है, अभी वाले प्रीवियस केस में, Back Order वाले केस में। मतलब यदि मैं दोनों को कंबाइन कर देता हूं तो यहाँ पर प्रोडक्शन फैक्टर जो था वो भी मल्टीप्लाई हो जाएगा और यहाँ पर जो कॉस्ट फैक्टर था ये भी मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। तो मतलब दोनों ही मल्टीप्लाई होके हमारा कंबाइंड वाला केस बनेगा, ठीक है। तो इसका एक क्वेश्चन आप करके ज़रूर देखिएगा। एंड टोटल इन्वेंट्री कॉस्ट में भी वही हो जाएगा कि मतलब ये जो square root of twice of C O D into C H, ये कौन सा पहले वाला केस, ठीक है। उसमें यदि मैंने प्रोडक्शन को ऐड कर दिया तो क्या हो जाता है, square root of P minus D upon P. अब मैंने उसमें Shortage को भी लगा दिया तो क्या हो जाएगा, C B upon C B plus C H, ठीक है। तो ये तीनों केसेस को, मतलब जो तीन मॉडल हैं, ठीक है ना, केवल मैं इसमें प्राइस ब्रेक वाले मॉडल की बात नहीं कर रहा हूँ, तो जो तीन मॉडल है फर्स्ट, थर्ड एंड फोर्थ, वो तीनों मॉडल को हमने क्या कर दिया, कंबाइन करके बात कर रहे हैं, ठीक है। तो इन that case जो आपका क्यू स्टार मतलब इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी की वैल्यू होगी उसका फार्मूला ये होगा और उसकी उसका फार्मूला ये होगा, और उसमें यदि टोटल इन्वेंट्री कॉस्ट निकालने के लिए आती है तो उसका फार्मूला ये होगा, ठीक है। वैसे इसका डेरिवेशन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है तो हम उसको यहाँ पर Discuss नहीं कर रहे हैं। चलिए, तो नेक्स्ट लेक्चर में हम प्रोबेबिलिस्टिक मॉडल Discuss करेंगे। प्रोबेबिलिस्टिक मॉडल और उसका एक uh, जो मॉडल नंबर वन है, that model number one is demand profit model और स्टैटिक इन्वेंट्री मॉडल, ये नेक्स्ट लेक्चर में हम Discuss करेंगे, ठीक है। तो thank you for watching my video and best of luck for your exam. चलिए, तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, है ना, ठीक है, ओके।